इस वीडियो के अंदर हम बिल्कुल टू the point बात करने वाले हैं। अगर आप SSC CGL की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को देखने में आप जितना टाइम स्पेंड करोगे डेफिनेटली उससे ज्यादा कीमत की चीज आपको मिलेगी। आपकी तैयारी का जो माइंडसेट है वो और ज्यादा स्ट्रेंथन होगा और आपकी तैयारी को हेल्प मिलेगी इस वीडियो को देखने में। क्यों? Because इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ अपना ओपिनियन आपके ऊपर नहीं थोपने वाला हूं कि मेरा ये ओपिनियन है, मेरा इस बारे में ये सोचना है। आपको पता ही है वीडियो का टॉपिक क्या है, आपने थंबनेल देखा है। यहां पर जो भी मैं आपको बातें बताऊंगा ना वो बिल्कुल लॉजिकल होंगी, मतलब उनके पीछे साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन होगी और आपके सामने मैं चीजें प्रूव करूंगा कि इस कारण से मैं ये चीज बोल रहा हूं, मतलब कि एक्चुअल में आपको गेम समझ में आएगा। ठीक है, तो डेफिनेटली आपकी प्रिपरेशन में भी फिर इस चीज से हेल्प होगी। आपको एग्जैक्ट चीज क्या चल रही है, सच्चाई क्या है, उस चीज के बारे में पता चलेगा, जो कि बहुत जरूरी है। अगर आप किसी भी चीज में अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो तैयारी में तो उस चीज के बारे में असलियत जानना बहुत जरूरी भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल टू the point अगर बात करनी है तो। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं कि ये कुछ पोस्ट है, यहाँ पर टोटल कुल मिलाकर चौदह पोस्ट का मैंने आपके सामने डाटा रखा है। मैं सारी पोस्ट्स का डाटा भी आपके सामने रख सकता था, लेकिन मैंने सोचा कि यार बहुत ज़्यादा पोस्ट का डाटा रखूंगा तो हो सकता है वो दिखे या ना दिखे, ये अक्सर छोटे ना पड़ जाए। और मेन मकसद मेरा डाटा दिखाना था भी नहीं। और जो दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार सोलह की जो कट ऑफ है पोस्ट वाइज, यहाँ पर ये बहुत सारी एसएससी की पोस्ट है, इनकी दो हज़ार सत्रह में क्या कट ऑफ गई, दो हज़ार सोलह में क्या कट ऑफ गई, ये यहाँ पर लिखी हुई है। और इसके अलावा मेरे पास दो हज़ार पंद्रह की, दो हज़ार चौदह की, दो हज़ार तेरह की हर एक साल की कट ऑफ भी पड़ी है पोस्ट वाइज। लेकिन मेन मकसद ये नहीं है कि आपको डाटा दिखाना, जस्ट मैं यहाँ पर एक बार आपको मोटा मोटा रूबरू कराना चाह रहा था कि भाई किस चीज के बारे में बात करेंगे, एग्जैक्टली वो चीज आपको पता लग जाए। तो देखो, असिस्टेंट इन सी एस एस, अगर इस पोस्ट को देखें तो यहाँ पर भाई कितने का फर्क पड़ गया, यहाँ पर तेरह नंबर का फर्क पड़ गया। दो हज़ार सत्रह में कट ऑफ तेरह ऊपर गई। असिस्टेंट इन आई बी देखें तो ग्यारह नंबर का फर्क पड़ गया, आगे देखें नौ नंबर का फर्क पड़ गया, मतलब अलग अलग बीस नंबर का फर्क भी यहाँ पर पड़ा है। देखो इंस्पेक्टर इनकम टैक्स की कट ऑफ के अंदर दो हज़ार सोलह के मुकाबले। या फिर अगर आप ये देखोगे कि भाई एग्जामिनर देखोगे तो कट ऑफ इस साल पांच कम भी हुई है। तो ओवरऑल अगर ऑन एन एवरेज देखें यहाँ पर तो लगभग तेरह चौदह नंबर का फर्क पड़ा ओवरऑल अगर हम देखने वाले हैं कट ऑफ के अंदर। कुछ पोस्ट के अंदर ज्यादा का फर्क पड़ गया, कुछ पोस्ट के अंदर कम का फर्क पड़ गया। तो ये जो फर्क पड़ा है ना, उसकी एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन मैं आपको देने वाला हूं। और जो भी बात मैं बोलूं उसको ध्यान से वीडियो को पॉज करके सोचना कि अच्छा हाँ, उसको समझना कि अच्छा हाँ ये बात है। अगर आपने कुछ कहना है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स का यूज करना, because मैं इस वीडियो के कमेंट्स पढ़ने वाला हूं, मतलब हर एक वीडियो के पढ़ता हूं, इस पर थोड़ा ध्यान देने वाला हूं कि हाँ भाई मिस ना करूं, अगर किसी ने कुछ भी पूछना है उस चीज को मैं एक्सप्लेन करूं, क्योंकि जो भी बात है वो लॉजिकल मैं करने वाला हूं। तो ये फर्क आपने देख लिया है यहाँ पर।
तो देखो मेरे भाई, अगर हमने फर्क एक्सप्लेन करना है कि भाई कट ऑफ के अंदर इतना डिफरेंस आ रहा है, ये क्यों आ रहा है, तो जिस चीज की वो कट ऑफ है उस गेम को अच्छे से समझना जरूरी है कि नहीं। जो हमारी SSC CGL की प्रिपरेशन है उसके प्रिपरेशन के गेम को जो बंदा अच्छे से समझता होगा वही तो उस फर्क को एक्सप्लेन कर पाएगा। सिर्फ डाटा इकट्ठा करने से फर्क एक्सप्लेन नहीं होता, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले मेरे को ये बताना ही पड़ेगा कि गेम के जो मेजर फैक्टर्स हैं, जो सिलेक्शन है उसके लिए मेजर चीजें हैं वो क्या चाहिए। अगर एक्चुअल में ये फर्क आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं तो एक बार मैं वो मेन चीजें बता दूं। अगर आपने सिलेक्शन लेना है ना तो उसकी मेन तीन सीढ़ियां हैं, मेन मेन तीन सीढ़ियां हैं। चौथी सीढ़ी की जरूरत भी नहीं है। अगर आपने वो तीन काम बिल्कुल ठीक बैलेंस बनाकर कर लिए ना, उन चीजों में बैलेंस जरूरी है और ये तीनों चीजें जरूरी हैं, एक भी मिस हो गया गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। और अगर ये तीनों बैलेंस में कर लिए तो कोई भी नहीं रोक पाएगा SSC CGL का किसी भी साल का एग्जाम क्रैक करने में। मैं कॉन्फिडेंस से बोल सकता हूं ये बात, और हर एक बंदा ये काम कर सकता है। तो देखो वो तीनों चीजें हैं क्या, वो मैं आपको बता दूं। और ये जो चीजें हैं ये मैं एक बार आपको समझाऊंगा कि मैंने ये जो लिखा है इसका मतलब क्या है, सिर्फ इनके वर्ड्स पर मत जाना, ठीक है। तो सबसे पहली सीढ़ी है राइट गाइडेंस। मैं क्या कहना चाह रहा हूं इन वर्ड से वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। दूसरी सीढ़ी है जी सेल्फ स्टडी, और जो तीसरी सीढ़ी है वो है जी मॉक टेस्ट, ठीक है। तो मेरा इनसे मतलब क्या है, एक बार मोटी मोटी बातें मैं इनका मतलब बता देता हूं। देखो राइट गाइडेंस का क्या मतलब है, अगर आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाते हो या किसी भी कोर्स से पढ़ाई करते हो, ठीक है, कहीं ना कहीं से तो आप कंसेप्ट सीखते होंगे ना, या फिर हो सकता है कि आप खुद कंसेप्ट सीखते हो सेल्फ स्टडी करके। आपके अगर खुद भी आप कंसेप्ट सीखते हो तो आपके बड़े भाई ने, आपके दोस्त ने, या फिर आपने कहीं यूट्यूब की वीडियो देखी होगी, कहीं ना कहीं से तो गाइडेंस ली होगी ना। तो जो सबसे पहली सीढ़ी है ना, वहां पर रोल होता है टीचर का कि कैसे पर्सन से आप गाइडेंस ले रहे हो। टीचर आपको सब्जेक्ट पढ़ाता है, उसके अलावा भी और चीजें हैं, सिर्फ टीचर के हाथ में सब्जेक्ट नहीं होता। उस सब्जेक्ट के प्रति आपके माइंडसेट को डेवलप करने का काम भी टीचर के हाथ में होता है। टीचर को यह रिस्पॉन्सिबिलिटी पता हो या ना पता हो कि उस सब्जेक्ट को किस नजरिए से स्टूडेंट देखने वाला है, इस पूरे एग्जाम की प्रोसेस को किस नजरिए से स्टूडेंट देखने वाला है। क्यों? क्योंकि उस नजरिए के ऊपर भी आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है। तो सबसे पहली बात है राइट गाइडेंस, कि आपको जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो वो कैसे पढ़ रहे हो, कैसे सोर्स से पढ़ रहे हो, और उस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ाया जा रहा है, कैसे विजुलाइज करवाया जा रहा है, और उस सब्जेक्ट के प्रति जो माइंडसेट है, इजी है, टफ है, वो कैसा है। तो पहली सीढ़ी मैंने एक्सप्लेन कर दी। उसके बाद अब एक गलती जो स्टूडेंट करते हैं वो ये सोचते हैं बढ़िया टीचर मतलब सिलेक्शन ना।
बढ़िया टीचर के अलावा दो सीढ़ियां और हैं, चाहे गुरु द्रोणाचार्य भी आ गए तो अगर स्टूडेंट ये दो सीढ़ी मिस करेगा, अगर कोई नालायक स्टूडेंट होगा, सेल्फ स्टडी करेगा, तो गुरु द्रोणाचार्य भी नहीं पास करा सकते। बढ़िया टीचर एक स्टेप है, एक नेसेसरी स्टेप है, उसका होना जरूरी है, उसके बिना नहीं होगा। इन तीनों में से एक भी स्टेप गई तो नहीं होगा। और मॉक टेस्ट को भी एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। अब दूसरा स्टेप क्या है, जब हम इन तीनों स्टेप को समझ लेंगे ना, फिर हमें पता चलेगा कट ऑफ का रोल, ठीक है, ये जरूरी था। तो दूसरा रोल है सेल्फ स्टडी। मैंने सिर्फ यहां पर सेल्फ स्टडी लिखा, इसका मतलब क्या है, ये जो राइट गाइडेंस मिली है ना, यहां पर बात नहीं खत्म होती। इस राइट गाइडेंस को बार बार लगातार रिपीट करना पड़ता है अपने कमरे में बैठकर, लाइब्रेरी में बैठकर। जो यहां पर रिलेवेंट सिलेबस कराया गया है उसको बार बार करना पड़ता है। रिलेवेंट और इतना सिलेबस कराया जाए कि हाँ इससे बाहर नहीं आएगा, उसको बार बार। तो यहां पर किसकी मेहनत है? प्योर स्टूडेंट की। पहली सीढ़ी टीचर के लिए है, दूसरी सीढ़ी स्टूडेंट के लिए है। अगर इसको आप मिस करोगे आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता, यह भी लिख के दे सकता हूं। बहुत जरूरी सीढ़ी है, ठीक है। तो स्टूडेंट का ध्यान यहां पर भी होना चाहिए कि हाँ भाई ये सीढ़ी तो मैं मिस नहीं कर रहा हूं। और अब तीसरी सीढ़ी, तीसरी सीढ़ी सिर्फ मॉक टेस्ट नहीं है, मैंने मॉक टेस्ट लिखा, तीसरी सीढ़ी है मॉक टेस्ट से हम ये एनालाइज कर पाते हैं कि मेरा कौन सा पोर्शन वीक है, एनालिसिस है तीसरी सीढ़ी कि अच्छा यहां पर इस सब्जेक्ट के अंदर मेरे मार्क्स नहीं आ रहे, या फिर इस सब्जेक्ट के अंदर, इस टॉपिक के अंदर मेरे मार्क्स नहीं आ रहे। और हाँ, मॉक टेस्ट से एक और काम हम करते हैं, क्या करते हैं, बहुत जरूरी है, अटेम्प्टिंग स्ट्रेटजी। इसको पता नहीं लोग क्यों अंडर एस्टिमेट करते हैं और इस कारण भुगतान क्या करते हैं कि सिलेक्शन नहीं होता, जॉब नहीं मिलती। आप पेपर को कैसे अटेम्प्ट करते हो बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर मैंने बहुत ज्यादा मैथ पढ़ा है, मैं सारे क्वेश्चंस को करने की नॉलेज रखता हूं, अगर मैं अपनी अटेम्प्टिंग स्ट्रेटजी खराब करूंगा मेरा भी नहीं होगा सिलेक्शन। मेरा वो सब्जेक्ट जो मेरा बहुत सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है उसके अंदर भी बहुत कम मार्क्स आएंगे। तो attempting strategy, how to attempt paper, तो मैं ये सब कुछ यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर सकता इस वीडियो के अंदर, बट बता दिया कि ये तीनों चीजें जरूरी हैं कि कहीं से सीखना, जो सीखा है उसकी खतरनाक प्रैक्टिस करना, उसको बार बार रिपीट करना, और जो भी हमने सीख लिया है उसको अच्छे से एग्जाम के अंदर अप्लाई करना, अगर कहीं पर कुछ वीक है तो वो। तो मैंने ये सब क्यों बताया, देखो जब पहले एसएससी के अंदर सिलेक्शन होता था तो भी ये तीन सीढ़ियां थी, दो हज़ार ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, तब भी ये तीन सीढ़ियां थी। आज एसएससी के अंदर सिलेक्शन होता है तब भी ये तीन सीढ़ियां हैं। तो इस दौर के अंदर ऐसा क्या बदल गया कि कट ऑफ ऊपर जा रही है और नीचे जा रही है, कहां पर फर्क आ सकता है? हाँ, अब कई बच्चे ये, कभी कभी बच्चों को ये लगता है कि भाई टीयर वन में पहले कट ऑफ जो है वो सौ से कम जाती थी, पिचासी पर चली जाती थी, पहले जो बंदे थे वो नालायक थे, आजकल तो कंपटीशन बढ़ गया है बहुत ज्यादा। तो इस बात को मैं एक्सप्लेन करता हूं। पहले जो भी लोग सिलेक्शन लेते थे वो नालायक नहीं थे, बहुत मेहनत करते थे, आज भी मेहनत करते हैं। मतलब जो मेहनत करने में जो पलड़ा है ना वो बराबर है। जो मेहनती बंदा पहले था, जो आज है, वो तो बराबर मेहनत कर रहे हैं मेरे भाई। यहां पर कोई ज्यादा फर्क नहीं आया है। एक तो बहुत ज्यादा फर्क यहां पर आ गया है। अब मैं ये नहीं बोल रहा टीचर्स में फर्क आ गया ना, राइट गाइडेंस के अंदर एक छोटी सी चीज और होती है जो कि होती है अवेयरनेस, लोगों को पता होना। पहले लोगों को एसएससी के बारे में, अगर मैं ग्यारह बारह की बात करूं, तेरह की बात करूं, तो ये भी नहीं पता था कि एसएससी नाम का कोई एग्जाम है क्या। ग्रेजुएशन के दो साल बाद, तीन साल बाद पता चल रहा है कि अच्छा एसएससी भी एक एग्जाम है। तो मेरे भाई होता क्या था, और सिर्फ ये एक फैक्टर नहीं है, मैं आपको एक और फैक्टर बताऊंगा, मैं एग्जैक्टली आपको एक्सप्लेन करूंगा लॉजिकली। तो देखो है क्या कि पहले भी जितने लोगों को पता होता था, बहुत कम लोगों को पता होता था एसएससी के बारे में। तो एसएससी के बारे में पता करना भी अपने आप में एक चैलेंज था, एक कॉम्पिटिटिवनेस थी, अवेयर रहना पड़ेगा समाज में अगर चीजों के बारे में जानना है तो। लेकिन आज क्या है, आज अवेयरनेस अपनी चरम सीमा पर है। क्यों? ये अपने मोबाइल के जगत के कारण, मोबाइल युग के कारण, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लाइक बूम है IT के अंदर, तो सबको पता है। लाइक यूट्यूब, जियो के आने के बाद यूट्यूब मतलब इतना फैल गया है, मतलब ट्वेल्थ के बच्चों को पता है कि आगे मैंने एसएससी सीजीएल देना है ग्रेजुएशन के बाद, पहले मैं ग्रेजुएशन कर लूं, उससे पहले मैं सीएचएसएल दे लूं। तो नंबर वन रीजन क्या है, यहां पर खतरनाक इंप्रूवमेंट हुई है। सेल्फ स्टडी पहले भी करते थे, अंडर एस्टिमेट मत करो उन लोगों को। मॉक टेस्ट वाला मामला भी पहले जैसा ही। मॉक टेस्ट का मतलब क्या है कि एनालिसिस। मैं ये नहीं बोल रहा कि आजकल मॉक टेस्ट बहुत ज्यादा आ गए ना, मैंने बताया था ना, इस वर्ड को एक्सप्लेन करूंगा। इसका मतलब है कि सब्जेक्ट को एनालाइज करना होता है, है? और भाई अच्छे से अटेम्प्ट करना होता है। तो यहां इन दो पहलुओं में क्या ही चेंज आ सकता है, इन दो पहलुओं में चेंज नहीं आ सकता। जो गाइडेंस है वो अब सबको अवेलेबल हो गई है, बहुत ज्यादा लोगों को ये बात पता चल गई है। तो इस कारण क्या होएगा, मतलब ये नहीं है कि लोग खतरनाक से इंटेलिजेंट हो गए हैं, इवोल्यूशन होने में मिलियन साल लगते हैं, हजारों साल लगते हैं, मतलब ऐसे नहीं इंटेलिजेंट बंदे उभर कर आ गए हैं। तो नंबर वन क्या है, खतरनाक लेवल की अवेयरनेस अभी है, लोगों को पता है। और हाँ, अगर एक और बात मैं आपको बताऊं कि अगर आप ये सोचते हो कि पहले कट ऑफ कम जाती थी तो पहले मेहनत नहीं करनी पड़ती थी, अब मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ती है, नहीं, जो मेहनत है ना, जो हार्ड वर्क, वो एग्जैक्टली उतनी ही करनी पड़ती है। पहले भी अपने आप को पूरा झोंकना पड़ता था। क्यों भाई? पहले इतने सारे टीचर्स बच्चों के पास अवेलेबल नहीं थे ना, पहले इतनी सारी चॉइसेस नहीं था ना, कोई क्या बता देता था, कोई ये बता देता था आर एस अग्रवाल कर ले या फिर टेंथ का मैथ कर ले, कोई किसी को ऐसी गाइडेंस देता था, एक बुक दे देता था कि ले बेटा ये बुक पढ़ ले, टीचर कंसेप्ट बताता था और बुक पकड़ा देता था, ले बेटा ये बुक कर ले। तो उस बुक से वो पिचासी नंबर लाने भी बहुत भारी होते थे, पता है उस टाइम में, उस गाइडेंस के अंडर। तो जो मेहनत वाला पोर्शन है ना, वो पहले भी उतना था, आज भी उतना है। अपने आप को पूरा झोंकना पड़ता है। जितने भी आपके पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, अब जो है रिसोर्सेज ज्यादा अवेलेबल हो गए हैं। अगर मान लो दो बंदे तलवार से लड़ रहे हैं और दो बंदे लड़ रहे हैं मिसाइलों से, तो मिसाइलों से लड़ेंगे तो ज्यादा नुकसान तो होगा ही ना। तो तलवार रिसोर्सेज कम है उनके पास, ये नहीं बोल सकते कि पहले वाले कम कॉम्पिटिटिव थे, नुकसान कम कर सकते थे, उनके पास रिसोर्सेज कम थे, वो कट ऑफ को उतना ऊपर पहुंचा ही नहीं पा रहे थे। मेहनती बंदे थे, मेहनती बंदे आज भी हैं। तो अगर आप इस चक्कर में हो कि कम मेहनत से सिलेक्शन हो जाए, ना पहले होता ना आज होता, कभी नहीं होता भाई। मेहनत करनी पड़ेगी। ये जो सेल्फ स्टडी के अंदर ही मेहनत आती है, स्टूडेंट की मेहनत, मतलब ये चीजें छोटी मोटी नहीं है। मैंने तीन सीढ़ियां लिख दी, इनके हर एक के पांच पांच वैल्यू हैं हर एक के, ठीक है। तो मेहनत वाला पोर्शन आप समझ गए कि रिसोर्सेज अब बहुत ज्यादा हो गए हैं लोगों के पास। अब अगला एक और फैक्टर, तो एक तो इस चीज का फर्क पड़ता है, ये नहीं है इंसान बंदर से इंसान बनने में कितने साल लग गए, अब एकदम से इंडिया के बंदे ऐसे इंटेलिजेंट हो गए, ऐसे नहीं है। वो रिसोर्सेज बहुत ज्यादा हो गए। हम पहले भी उतने इंटेलिजेंट थे, आज भी उतने इंटेलिजेंट हैं, हैं? मतलब लोग जो आम जनता का इंटेलिजेंस लेवल है, जो स्टूडेंट कम्युनिटी का है, अवेयरनेस बहुत ज्यादा हो गई, रिसोर्सेज बहुत ज्यादा हो गए, तो डेफिनेटली जाएगी ना कट ऑफ तो सर्च करेगी। जो मेहनती बंदा है पहले कम रिसोर्स में मेहनत लगा रहा था, अब ज्यादा रिसोर्स में मेहनत लगा रहा है। अब अगला फैक्टर देखो, और जब आप इन तीनों फैक्टर्स को मान लेते हो तो ही सक्सेस होएगी। ये बात मैं इस वीडियो के अंदर बताना चाह रहा था। एक भी सीढ़ी गायब कर दी, मैं बता रहा हूं नहीं होगा आपका सिलेक्शन, सीधी बात है। अगर मेहनत करने के लिए तैयार नहीं हो, नहीं होगा भाई, और पहले भी नहीं होता, सिंपल सी बात है, आगे भी नहीं होगा। ये नहीं गायब कर सकते, बहुत इंपॉर्टेंट सीढ़ी है, ठीक है। वो एनालिसिस और अटेम्प्टिंग स्ट्रेटजी नहीं गायब कर सकते भाई, सिलेक्शन नहीं होगा। इन दो पे कितना भी जोर लगा दो, तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तीनों सीढ़ी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। और एक और फैक्टर जो आपकी कट ऑफ पर असर डालता है, एक तो मैंने आपको बता दिया पूरी प्रिपरेशन का गेम जो है वो इन तीन सीढ़ियों पे है बस। भाई देख लो कहां पर चेंज आ सकता है कि कट ऑफ ऊपर नीचे जाएगी। और दूसरा जो चेंज है कट ऑफ के ऊपर, दूसरा जो फैक्टर है जो चेंज डालता है वो ये है भाई, ये आपके सामने साल दिए हैं, ये नंबर ऑफ वैकेंसीज दी हैं। देखो दो हज़ार बारह, तेरह, चौदह कितनी कितनी वैकेंसी थी, मतलब कितने कितने लोग सिलेक्ट हुए थे, सोलह हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार। अब इसके आधे हो रहे हैं। तो उस वक्त मान लो यहां पर दो हज़ार चौदह में अगर साढ़े आठ हजार लोग सिलेक्ट हुए होते, दो हज़ार चौदह में साढ़े आठ हजार, मतलब कि आधे लोग सिलेक्ट हुए होते, तो यहां पर भी तो कट ऑफ ऊपर चली जाती। पहले साढ़े आठ हजार में आखिरी वाले के मार्क्स देखते तो भी तो ऊपर होती।
यहां पर देखते तो भी तो ऊपर होती, इतनी ऊपर नहीं होती आज जितनी, लेकिन जितनी है उससे तो बहुत ऊपर होती ना। और साथ में अवेयरनेस का फैक्टर जोड़ लो, जो मैंने अवेयरनेस का, रिसोर्सेज का फैक्टर बताया। अब तरह तरह की गाइडेंस ऑनलाइन अवेलेबल है, पहले इतनी कहाँ होती थी। हाँ, अब देख लो दो हज़ार सत्रह में कि भाई सोलह के कंपैरिजन में, एक तो सोलह के कंपैरिजन में सत्रह में बहुत बड़ा फर्क है रिसोर्सेज का। आपको मैं बता देता हूं, जो बंदा पहले पढ़ना चाहता था उसके पास, कुछ लोगों के पास रिसोर्सेज नहीं होते थे। मेहनती बंदे हैं इंडिया में अवेलेबल, आठ हज़ार बंदे जो स्टूडेंट हैं इंडिया में मेहनती अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आप मेहनत के बिना क्लियर करना चाह रहे हो तो नहीं होगा, ठीक है। और पहले भी नहीं होता आपको। अब इस वक्त जो बंदे हैं, आपको रिसोर्सेज को बढ़िया से इस्तेमाल करके टॉप पंद्रह हज़ार में आना था। दो हज़ार तेरह में जो रिसोर्सेज थे उनको लेकर दो हज़ार सत्रह के अंदर उस वक्त जो रिसोर्सेज थे उन सबको यूज करके टॉप आठ हज़ार एक सौ बीस में आना था। ये मामला है, ठीक है। तो दो फैक्टर मैंने आपको बता दिए हैं जिनके ऊपर डिपेंड कर रही है आपकी कट ऑफ, और आगे भी ऐसे ही डिपेंड करती रहेगी। ये सारा खेल है, तो जगह जगह पर मत भटको, कट ऑफ आई चली गई, ये हो गया वो हो गया। लोगों के दिमाग में एकदम से आइंस्टीन की आत्मा नहीं आती है कि भाई लोगों को पता नहीं क्या हो गया, कॉम्पिटिटिवनेस, समझ गए ना असली factor. Then next, need to change the way we prepare. ये मैंने लिखा है कि भाई क्या तैयारी में हमें कोई बदलाव करना है। तो मेरे भाई अगर आप अपनी तैयारी के अंदर कुछ गलत स्टेप ले रहे हो तो तो बदलाव डेफिनेटली करना जरूरी है। अदरवाइज जिस भी वे से हम प्रिपेयर करते हैं, मैंने आपको तीन स्टेप दिखाए हैं और मेरे चैनल के ऊपर बहुत सारी प्रिपरेशन की वीडियोस हैं, गाइडेंस की वीडियोस हैं, है? उनसे आप हेल्प ले सकते हो। अदरवाइज इस कट ऑफ के कारण आपको कुछ भी लाइक चेंज करने की जरूरत नहीं है, स्पेशली उस चीज के कारण, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको कुछ जानने लायक बातें इसके अंदर मिली होंगी और डेफिनेटली ये बातें आपकी हेल्प करेंगी तैयारी के अंदर, अगर आप ये बातें समझ पाए तो। और जो कुछ भी कहना चाहते हो आप मेरे से, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स का बेहतरीन इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है। वो इसीलिए बना है, डेफिनेटली कमेंट करिएगा कुछ कहना चाहते हो तो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी एंड्रॉयड ऐप का लिंक है, वहां पर भी जैसे देखो पहले बच्चों के पास ये रिसोर्सेज नहीं थे, यहाँ पर बहुत सारी चीजें मैं फ्री प्रोवाइड कर रहा हूँ, पहले नहीं थी ये सारी चीजें, अभी लोगों को मिल रही है and they are using them, ठीक है। तो इन चीजों को यूज करो, एंड्रॉयड ऐप को डाउनलोड करो, ठीक है। हम फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर नए पर्सन हो, सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। Bye bye, take care.